हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जल्दी करो जल्दी लेक्याओ जल्दी लेक्याओ जल्दी लेक्याओ जल्दी लेक्याओ जल्दी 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 करो जल्दी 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 जल्द किया था यह सब वह कैसे समझ में नहीं आ रहा सर देखते ही देखते पेशंट को कैसे आग लग लगी प्रीस अड़ी आप लोग जिस वक्त यह आग लगी उस वक्त कोई और भी ता कमरे में नहीं सर कोई नहीं था मिष्टा अंस के बॉड़ी काट बाहर ही पैरा दे रहे थे हाँ सर पर इनके आने से पहले साब अच्छी खासे लेटी हुए थे लेकिन जैसे नोंने दरवाजा खोल अच्छानक आग लग ग जब कम्डे में कोई था ही नहीं तो फिर आख किस ने लगाई है अपने आप लग गई आगई है यह शॉर्ट सोकेट का चकर भी नहीं लगता लेकिन यह आख जैसे भी लगी हो हम इसका पता करकर ही रहें गए अच्छी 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 फ्रॉड की वाइफ और बेटा हैं। अंज को हाग कैसे लगी कैसा हुग रहा है यह सब पापा उठी है पापा क्या होगा आपको पापा अब यह अपने आपको ने के थोड़े वक्के लिए आप लोग भार कॉरीडॉर में इंतजार कीजें पंकज, प्लीज, चलिए, बापा, आइए. डॉक्टर साब, अंच जी यहां कौन सी बीमारी का इलाज कराने के लिए एडमिट हुए थे? कल राथ है ने फूट पॉजिनिंग की बज़े से लाए गया था, इनके घर पार्टी थी, शायद कुछ उल्टा सीधा खालिया होगा. अच्छे, यह बताओ के डॉक्टर साब के इस कमरे में आने से पहले, कोई और भी आया था इस कमरे में? हाँ सर, दो लोग आय हुए थे, एक कमरे की साफसफाई करने वाला और दूसरा बिस्तर की चादर बदरने वाली. यह अंच कुमार, इस अंच कुमार के गुंडली निकालनी होगी, जहां तक मुझे आदा आता है कि बहुत सारे काले कारनामों में शामिल था. पंकज, प्रेदिमा और अंकित को खर भेज़ दिया? हाँ सर, बहुत रो रहे थे पिचाद. मसे सालमके साब, आपको क्या लगता है? आग, किस वचे से लगी? मेरी वाद छोड़ो, सचेन. तुम बताओ, तुम लोगो क्या लगता है, भाई? सारुमके साब, वगर हमें पता होता, तो हम आपको क्यूं बुलाते हैं? देगा तारिका, इन लोगोने तो हाथ कड़े कर दी हैं. अरे, प्रदियमन तो कहता था, तुम लोग सुपरकॉप है, याँ? सर, हम तो सिफ तहकीकात कर सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं, लेकिन इस साइंस के मास्टर तो आप ही है, न? तो ठीक है, अंदाजा क्या लगाते हो वो अंदाजा ही बता दो, याँ? सर, हमें ऐसा लगता है कि ये चिंगारी लगाने वाला कोई इनसान नहीं, बलकि कोई वस्तू, कोई चीज है. याँ, वो सकता है, देखते हैं. ये बात है, क्या बात है, सर? पंच कीज चम्डी के टुकड़े पर मुझे दो किस्म के कमिकल मिले हैं, एक का नाम कोजू, और दूसरे का चिलिंग फी. कोजू और चिलिंग फी? ये कमिकल के नाम या कोई चानिज रेस्टरांट के? तंकज, मजाक में. और ये दोनों केमिकल जो आपस में मिल जाते हैं, तो एक तीसरा केमिकल बनता है. जो बहुत ही आसानी से आग पकड़ लेता है, अगर उसे एक निश्चित मात्रा से ज्यादा ओक्सीजन मिल जाए तो. और जैसे ही डॉक्टर साहब ने इस कमरे का दर्वाजा खोला, यहां का ऑक्सजन लेवल बढ़ गया और अंश का शरीर खुद बखुद जलने लगा. इसका मतलब अंश की बॉड़ी पे ये केमिकल ऑस्पिटल के किसी अंदर वाले ने लगाया है, अंदर वाले ने. देखिए आप बेवज़े हम पर सक कर रहे हैं, हम बला अपने मरीज की जान क्यो लेंगे? दोक्तर साथ, हम भी यही जानना चाहते हैं, कि आपने किस के कहने पर वो केमिकल अंश की बॉड़ी पे लगाया? देखिए मैंने मिस्टर अंश को चुआ तक नहीं है, मैं तो एक एक दबाईयां उनके बॉड़ी गाट के सामने देता था. अगर आपने नहीं चुआ तो किसने किया है? किसने स्पंज बाद दिया उसे? देखिए मिस्टर अंश यहां पर फूट पोजनिंग के इलाज के लिए आये थे, तो स्पंज बाद देने का सवाल ही नहीं उठता. मैं कह रहा हूँ ना कि हम में से किसी ने भी उनकी बॉड़ी गूपर कोई केमिकल नहीं लगाया. अच्छा, तो आप यह कहना चाते हैं कि डॉक्टर सालों के गलत कह रहे हैं? जी नहीं, मैं यह बिलकुल नहीं कह रहा हूँ. मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि मैंने या मेरे किसी भी स्टाप ने उनकी बॉड़ी गूपर कोई केमिकल नहीं लगाया है. दो लोग आय हुए थे, एक कमरे की साथ सुभाई करने वाला और दूसरा बिस्तर की चादर बदरने वाली. माय काड़, कई वो केमिकल उस चादर पे तो नहीं लगावा था, जो अंच के कमरे में विच्छुई थी. रॉप साब ये सारी बेट्षिट कहा रखी जाती. देखिए सर, यहां पर सारे रूम नंबर्स लिखे हुए हैं और उस कमरे के रूम के अनुसार वहां की बेट्षिट और बागी का सामान जाखा हुआ है. सर, यह अंच के रूम का लोगर है. बेगे में विखे हुए है. पहर डिए अगा है. अबरिए में झेंच. याँड़ी. इस टेल्स? गाविल लगता है थोड़ा केमिकल रहिया था इसमें सही कहरे हो साचिन अब तो इस लॉकर को बहार निकालना ही पड़ेगा आप लोग फीछ थोड़ा पीछे रहिये सर प्लीज संभाल के हुआ सर यह क्या आपकी बार तो आगे नहीं लगी आपकी बार तो आगे नहीं लगी आपकी अग सिर्वस में लगी यह देखो सिर्फ यह बैग जला है बाकी सारी के सारी चीजे बिलकुल ऐसी ही यह देखो सर इसका मतलब केमिकल इस बैग में होगा और बेटशीट इसी बैग में लाई होगी आपकाश एक्जाक्ली ऐसा ही हुआ है अब चादर बिचाई थी जी सर शीला मैं मैंने मैंने कुछ नहीं किया सर मैं इन केमिकल्स के बाल में जानती तक नहीं हूं जादा भूली मत बनो अंच के कम्रे की चादर तुमने बदली थी ना बदली थी मगर वगर क्या एक और ने मुझे पचास अजार उपे दिये थे और का था अनसाप के कम्रे में ये चादर बदल देना उसने आपको पैसे दिये और आपने पैसे ले लिया एक बार भी नहीं सोचा कि इसके पीछे उसका मकसद क्या है मुझे क्या पता था साब कोई ऐसे तरीके निकालेगा किसी का खून करने के लिए उसका चेरा पैचानत उसके दाहिने हाथ पर एक काला सा निशान था यहां पर ठीके आप लोग जा सकते हैं जी सब्सक्राइब अन्श को फूट पोईजनिक हुई उसके घर पे जिसके बाद वो हॉस्पिटल में एडबिट लुआ और कमाल के बात है के हॉस्पिटल में आने के पाद वो जलके मर गया उस्तगर बढ़ है सर इस गर पे तो जगे जगे सीचीड़ी कैमरा लगें और इतने सारे बॉड़ी गांट्स लगता है अंच जानते थे कि उनकी जान को खतरा है राइट श्या कोईना कोई बात तो जरूर थी वरना इतनी जादा सिक्योरिटी कोई मामुली इंसा नहीं रखता इससे मिलना थेंक यू सर ये घर तो बड़ा अलिशान है अंच बहुत पैसे वाला रहा होगा जितना बड़ा आदमी उसके उतने जादा तुश्मान नमस्कार नमस्ति आपसी कुछ सवाल पूछने थे जी पूछिये जिस रात अंच ची की तबएद खराब हुए उस रात उनका खाना किसने बनाया था सहब खाना तो मैंने बनाया था लेकिन मैंने कुछ नहीं किया तो फिर सिर्फ अंच की तबएद क्यूं खराब हुए और किसी की क्यूने मुझे मालूम नहीं अब मालूम नहीं कहने से तो काम नहीं चलेगा ना कोई तो था जो चाहता था कि आंच शॉस्पिटल पहुँचा है ताकि वहाँ वह खुणी बड़ी असानी से उस जुन को अंजाम दे सके एनिवेस, हमें उस पार्टी की गेस्स लिस्ट चाहिए थी जी गोपी पिछले पाथ साल से उनका खाना बना रहा है ये ऐसा कुछ नहीं कर सकता तो और कौन कर सकता है क्या आपको किसी पर शक है शायद गगन गगन अच्छा ये गगन कौन है पापा का बिजनेस मेनेज़जर था अभी कुछ दिन पहले उसे नौकरी से निकाल दिया था पाटी में गगन भी आया था हां मगर बिन बुला है हाँ साप गगन हो सकता है उस दिन पार्टी में मैंने उसको तो अंच गगन पे चिला रहे थे हां साप पर म्यूजिक की आवाज बहुत तेज थी मैं समझ नहीं पाया कि सहब गगन को क्यों डाट रहे थे मगर अंच ने गगन को नौकरी से क्यों निकाला था पता नहीं मगर ज़रूर कोई बड़ी बात रही होगी जो उन्होंने अपने दस साल पुराने एंपलॉई को एक ही जटके में काम से बहार निकाल दिया गगन को नौकरी से क्यों निकाल दिया था इसका जवाब टूड़ना होगा क्या आंशी की मौथ होगए है जेया मगा में शक्या है कि उनकी मौथ में आपके पती गगन का ह thankful आध है ये क्या कह रहे है आप गगन अपनी जान दे सकते हैं पर वो किसी की जान लेने के कभी सोच भी नहीं सकते है सोचा नहीं बलके कर दिया बहुत ही लंबी चौडी प्लानिंग के साथ गगन ने अन्ष को हॉस्पिटल में चलाती है आपको कुछ गलत फेमी हुई है गगन ऐसे नहीं है वो ऐसा नहीं है तो कैसा है वो तो उनसे मिलने के बाद ही बता चलेगा वो कब तक वापस लोटेंगे मुझे नहीं पता मैंने पुलिस स्टेशन में उनके गुमशुदा हुने की रिपोर्ट भी लिखवाई है कल से वो गाइब है बुरा मत मानीगा मैड़ लेकिन मुझरिम अकसर खून करके ऐसे ही फरार हो जाते बार-बार उनको मुझरिम कह करके उनका अफमान मत करिये अगर उनको जुन करना ही होता तो वो अंजजी की बात मान करके अंकित को मारना देते एक मिठ एक में क्या कह आपने अंजजी ने गगन को अपने बेटे अंकित का खून करने का काम सौपा था पर गगन ने साफ इंकार कर दिया और इसी वज़े से उनोंने गगन को नौकरी से निकाल दिया ओ, तो इस वज़े से गगन को नौकरी से निकाल दिया गया और कोई बाप अपने अपनी बेटे को मरवाना क्यों चाहेगा सर नहीं सर ऐसा नहीं हो सकता आप प्लीज कह दीजे जूट है मेरे पापा मुझे मानने की प्लैनिंग अभी करी नहीं सकते हम जानते हैं ये बात आपनों के लिए काफी थका पहुचा पहुचाने वाली है गगान के पतनी जूट बोल रही है अपने पती को बचाने के लिए जाओ तो बात कर लो नहीं सर इंपोर्टन फोन नहीं है अच्छी मेरा एक फ्रेंड मुझे मिलने के लिए परेशान कर रहा है और फिलाल मैं किसी से मिलना नहीं चाहता सर अगर आपके सवाल फूरे हो गए हो तो क्या हम जा सकते हैं हमें अंच की शोग सभा के तेयारे करनी है ठीक है आप जा सकते हैं इचीता येस सर सर जब जब अंकित का फोन बज़ रहा था तब उसका रवया कुछ अजीब सा नहीं हो गया लग तो रह तक उपा रहा है मज़र अखो इसमे अख सर हम यह उनक्या राद बर यही खड़े रहे पहरा देंगे राद बहुत काम के चीज होती है वंकज जो काम दिन के खुले उजाले में नहीं किया जा सकते ना वो रात के साय में हो जाते है सर अंकित आ रहा है आनी राश्रया हमें ले जा रहा है सकताप प्याश्रय में सकते का बड़ में ये इतनी रात को यह हैं ठावे पेख खाने को आई यह नहीं एक शुच आइक तेखने नहीं आया है यह यह एसे इंसान का इंतिजार कर रहा है जिसे यह ए दिन के उजाले में नहीं मिल सकता जाले में तो सुझे यह लड़का हुआ है यह तो लड़की निकले अरे आप लोग और यहाँ हाँ हम लोग हम बहुत महनत करें आपके पापा के खुनी को ढूनने के रैसे यह कौन है यह स्वादी मेरी बेस्ट फ्रेंड है हाँ हाँ वो तो अमने देखी लिया है देखे आप लोग प्रीज मेरी ममा से मत कहेगा कि मैं इससे यह मिला हूँ क्यों वो आंटी मुझे इतना पसंद नहीं करती क्यों पसंद नहीं करती मालूम नहीं पर नहीं करती और उनके गुस्से से मुझे बहुत लगता है ठीक है नहीं बताएंगे अच्छाँ सब अच्छाँ से मुझे प्रिंसिपल ओफिस के बार खड़े में पड़ा दर लगता कभी सोचा नहीं था कि कि सीएडी का काम मुझे एक बार यहीं ले आए काफी शरारती बच्चे तो अशले प्रिंसिपल के बार कड़े कर दिये जाते थे बस यहीं कभी कभी टीचर पनिश कर दे थे आईगे आपको अपको प्रिंसिपल सामने हंदर बुला है अलो अलो सारी आप लोग को इंजार करने बार अट्स ओके हम यहां अंकित कुमार ना के एक स्टूडें के बारे में कोच जानकारी हासिल करने आए अंकित कुमार तो वो जो बहुत ही ब्राइट इस्टूएंट है इस कॉलेज का पढ़ाय लिखाई, खेलकूद, डिबेट, ड्रामा हर चीज में वह नंबर वन रहता है अच्छा इतना हुनगार है वह हाँ बलकि इस बार कॉलेज का इस्टूएंट आफ ये रवार्ड भी तो उसे ही मिला है यह दिखे यह नहीं इसकी फोटो इसमें अंकित कुमार का है यह तो है यह नहीं आपको कोई गलत फिमी हो रही है हम लोग अंकित कुमार के बारे में बात कर रहा है यह. यह तो है अंच्कुमार और ऐधिमा का बैटा स्ट्रूर सर्थ सर्थ了吧 तो पर यह असली अंकित है तो फिर वो कौन है जो कुई भी है उसके एरादे ठीक नहीं है और इधिमा जी ने हमें उसके बारे में बदाएं क्योंने है रिदिमा जी का है मैडम अपने कमरे में है आईए मैडम मैडम सी आई डी वाले आया हुए है मैडम रिदिमा जी सार कमरे में तो कोई नहीं है रिदिमा जी सार यहां भी कोई नहीं है सार यह देखिए सार यह आपे कुन भी लगा हुआ है रिदिमा जी का किड्नाप हो किया है इन तुक्ड़ों को देख के तो यही लगता है कि उनकी किड्नाप के साथ आतापाई हुए हो कि अंकित का है बलाओ से अंकित बाबा तो आज सुबह घर से बाहर चले गए है निकिल अंकित को फोन लगाओ इस कमरे में इतना कुछ हो गया और किसी को भानाग तक नहीं लगी फाइदा क्या घर में इतनी सिक्योरिटी का अशे यह बताओ कि खिड्की के पीछे की तरफ भी कैमरा लगा है ना जी सेफ मुझे उसकी फुटज देखनी है सॉरी सेफ लगता है कैमरा दो गुटे से बंद है मतलब जरूद तुम में से ही किसी का काम ही है जिसने खुना करने से पहले कैमरा बंद करती है सर अम ऐसा क्यों करेंगे कोई बाहर वाला यहां के कैमरा बंद नहीं कर सकता यह किसी अंदर वाले का काम है समझे तुम साथ, एस सर, अंकित का फोन बंदा रहा है कहीं सब के पीछे, अंकित का हाथ तो नहीं है कि अंकित का अंकित का अंकित का रहा है तक तक टरम दो बखिए प्रपयों प्राइब से अफिते प्रप़ा वाला गाफ कर दो बगाना चाइब प्रप़ाना है रिदिमा जी, रिदिमा जी, मैडम जी, रिदिमा जी, उठी है मैडम जी, रिदिमा जी गगेन तुम, तुम मुझे यहां लेकर आया, मेरे पती को मार दिया, आप मुझे भी मारोगे यहां जी, आप क्या कह रही है, आने तो अंच साफ का नमक खाया, उमके लिए जान दे सकता हूँ, मैं बाहर में का तुम है सोच भी नहीं सकता तुपरा, कौन लेकर आया मुझे यहां पर, क्यों आया हम शाहिद उसी ने, इसने हम दोनों को किडनाप किया है तुम भी? जी हां, मैं भी आप ही की तरह इस चारदिवारी में कह दूँए ए भगवान, उसका अगला निशाना कही मेरा राज तु नहीं तो तुम हो राज, अंश और इदिमा जी के असली बेटे जी सर, मुझे तो अब तक यकीन नहीं के पापा इस दुनिया में नहीं रहे रभी ने तुम मुझे इस पारे में कुछ बताया तक नहीं लेकिन रिधिमा जी ने ये बात चुपाई क्यों तुम से? उसी वज़े से, जिस कारण सुनन मुझे दुनिया से चुपा कर रखा और अंकित को अपना बेटा बना लिया लेकिन यसी भी क्या बज़े थी? जिसने एक माबाप को अपने बेटे से दूर कर लिया सर, आप तो CID वाले, आप से तो कुछ बात चिपना ही सकती अपने खांदानी बिजनस को आगे बढ़ाने के लिए मेरे पापा ने कुछ ग्यार कानूनी काम किये जी हाँ, जैसे रिश्वत देना, करप्शन को बढ़ावा देना, ग्यार कानूनी बिल्डिंग्स बनवाना और कभी-कभी गैंग्स्टर्स की मदद करना सर मुझे कहते हैं बहुत शर्मिंदगी है के मेरे पापा इस देश के अच्छे नागरिक नहीं बन सके और वो बहुत ही अच्छे पिता थे इन गैंग्स्टर से बचाने के लिए उन्होंने मुझे दुनिया से चुपा कर रखा तो तुम्हारी सुरक्षा के लिए उन्होंने तुम्हें खुद से दूर कर दिया और गोद ले लिया अंकित को ताकि कभी कोई तुम्हारे परिवार को नुफसान पहुचाता तो निशाने पर अंकित होता तुम नहीं एक्जाक्ली और जब ये बाद अंकित को पता चली उसका रवया कुछ उखडशा गया उसने ममी पापा की इज़त करना बंद कर दिया पिछले कुछ तिनों से तो वो पापा को ब्लैक्मेल कर रहा था कि अगर उसे प्रापड़ी का अधा हिस्सा नहीं मिला तो वे राजपुरी दुनिया को बता देगा सर, सर हो सकता है शायद इसी वच्छे से अंच ने अंकित को मानने के लिए गगन सका हूँ नहीं सर, हो सकता है कि गगन की वाइफ सच कह रही है हो सकता है और ये भी हो सकता है कि रिदिमा जी की किटनैपिंग में उनके गोदलिवे बेटे अंकित का ही हाथ हो सर, प्लीज मेरी ममी को बचा लिजी पहली अपने पापा को को चुका हूँ अब ममी को नहीं को नहीं कोना चाहिए कबराओ मत, कुछ नहीं होने देंगा मेरी दिमा जी को अंकित के पोस्टर पूरे शेहर में लग चुके हैं कोई ना कोई उसे जरूर देख लेगा हलो कहां? चिंचोली क्रॉसिंग? आप कौन बोल रहे हैं? हलो? हलो? सर, गुमनाम कॉल आया कह रहा था कि चिंचोली क्रॉसिंग पर मिलो कुछ जरूरी बात करनी है जरूरी बात करनी है? फिर तो मिलना पड़ेगा कॉolesिंग है तो बताओ किया बताना चाहते थे सर मैनने आपको आपको कोई चाहना भी करेका क्योंकि इस आपने अटमी कापने पोस्टर लगाया थे उससे मैनने कही देखा है सर तुमनेए पका घ्ञान जएो देखा थे, लो अंकित ही थे कहां देखा है उसे? सर, अगर मैं आप लोगों को बताऊंगा तो कहीं मैं मुसीबत में नपड़ जाऊं सर देखो तुम्हें कुछ नहीं होगा तुम बताओ तुमने कहां देखा था अंकित को सर, मैंने उसे हसनपुरा की चॉल में देखा था सर हसनपुरा चॉल यह इदर रहता है इदर इदर? हाँ आपने एसे कहीं देखा है? हाँ उस तरफ रहता है तैंक यू सर, पता चल गया अंकित उस घर में आता जाता था सर, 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 सर बहुत मुश्किल होई सर लेकिन मैंने पता कर लिया अंकित इसी घर में आता जाता था यह घर में पंकज हम सब को पता है अब सब आप लोग है हम लोग यहां हमें बोडिकार्ट की जरुवत ही तो सोचा क्यों ना तुमसे मिल लिया जाए क्या मजा करते हैं साफ सी आडी को कब से बाडिगार की जरुद पढ़ने लगी जब से तुम जैसे बाडिगार्ट की जुरुद पढ़ने लग गए जिस परिवार में तुम्हें अपनी सुरक्षा के लिए रखा था तुम उसे ही नुकसान पहुचा रहे हो यह क्या कहने है अ सबसाच जबता दो हम जान चुआ है कि अंकित अंची का बेटा नहीं है पटाओ क्या सक्षे को बोलो क्या सच वह मताता था न मताव पढ़ाता सहां कि अंग की आनकेत का असली बाप मैं हुग है ऑस है अ आ अंसा हम मेरे बेटे को गूध लेना चाहते थेए quindi मैं भी अपने बेटे के सुनेरे भविष्य के लिए, उन्हें बना नहीं कर सका अगर तुम्हारे अंकित ने जिस थाली में खाया उसी में छेट किया पहले अंच को मार डाला फिर इदिमा को किड्नाप कर लिया नहीं जाग, मेरा बेडा इसे नहीं कर सकता, मैं उसे अची तरह जानता हूं अगर ऐसा है तो हम अंकित को कुछ नहीं होने देंगे लेकिन अब हमें सापसाब बताओ अ अंकित हमें मिलेगा कहाँ अंकित अपने दोस्त सवाती के साथ है, इसाथ ग्रीण सीलओज में वेंसील लॉज सर, ये अंकित की गाड़ी है, अंतर चल के चेक करते हैं C.I.D. उस सफेद गाड़ी में जो आये हैं, वो कौन से कम्रे में ठह रहु है? रूम नंबर 113 थांक्यू, आओ कौन है? मैडम, हम रूम सर्विस्ते हैं, तड़ा खोली ने चौकलेट केक लाएं आपके लिए मगर हमने तो केक नहीं मंगवाया मैडम, मुक्का है ना, हमारे होटल का पाच्वी सालगिरा है इसी लिए हम सबको चौकलेट केक खिला रहें आप भी खाये ना, प्लीज C.I.D.? ऄप खिलाज़ लिए कर दो के लिए कर दो कर दो रहे, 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 रहे कर दो क्यू वां कर दो प्लीज, मुझे छोड़ दो, प्लीज तुम भही हॉस्पिटल वाली लगकी या प्लीज, जाने दो, मैंने कुछ नहीं किया C.I.D. की आदब नहीं है, मुझे रिमो कुछ जाने देने की हाँ, मैंने ही पैसे दिये थे उस लड़की को ताकि वो कैमिकल वाली बैट्षी आँच के बैट पे बिचा सके किसके कहने पे किया था तुमने ये अंकित के कहां मिलेगा ये अंकित पता नहीं अच्छा तो ये तो पता होगा ना की रिदिमा को कहां छिपा के रखा है नहीं पता यह पता नहीं वो पता नहीं तुम्हें पता क्या स्वाती गरवन कहा है यह पता है मुझे आइसी तो और क्या-क्या पता है तुम्हें आइसी तो नहीं पता है ना अंक्यत जरूर मेरी परवरिष में कुछ कमी रह गई होगी जो आज मुझे यह दिर नेक्डों को मिल रहा है हाँ आपके परवरिष में कमी रह गई बच्पन से लेकि जवानी तक आप मुझे बेटा-बेटा कहती रही और आज एगदम से मुझे पदा चलता है कि आप मेरी मा नहीं है मा हो तो आप जैसी लेकिन मैंने तुम्हे कभी अपने बेटे से कम प्यार नहीं किया अंकित जूट है यह ड्रामा है आप अपने बेटे को बचाना चाहती थी माना की ये सब राज को बचाने के लिए किया गया अंकित लेकिन अंचन मैंने तुम्हे कभी भी उससे कम नहीं माना उससे कम प्यार नहीं किया मैं भी तो आपसे बहुत प्यार करता हूँ ममी इसलिए तो आपको पापा तक पहुंचाने के लिए आया हूँ और एक टिकेट के साथ दूसरी बोनुस टिकेट फ्री रिदिमा जी गारू का लिए उसके असर पे खूल सावार रहे बागा लिये पक्लो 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 अरे शूट कारू ना गोल खेला उने तो गोमाँ डाले गारू का अगा गा नहीं दीज पर मारों के अगा अगा व्लीज नहीं आप डालेका हमको अगा अगा वह अगा अगा यह यह क्या क्या तुमने तुम पुसे मार ढाला, तुम उसके पैर्फिक फायार कर सकते थे ना, उसे मार ढाला तुमने, काकन, वाट तेडिया दू? पेर उसे, गबराट में गोली चल गई, मैं इसे मारना नहीं चाहता था यह तुम हर के हैं? क्या है यह सर, हाँ, कैसे ही वाई है? मैं जान भूझ के नहीं मारा सर, मैं सिर्फ अपने आपको बचाना चाहता था यह कगन सही कहा रहा है, अगर हमने अपने बचाव के लिए इसे नहीं मारा होता तो यह हम दोनों को मार देता हम समझ सकते हैं, श्वेर, इनके स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर ला, आप लोग जाए प्लीज इनके साथ में चली झाल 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 झाल, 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 झाल क्यों मुझे दोका दिया, क्यों मुझे मार दिया, क्यों मुझे मार दिया, क्यों कि आपने ऐसा मेरे साथ, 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 क्यों झाल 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 तुम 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 अचे मने बर्वादिया था ना? तुम जिन्दा कैसे हो गए? कि अभी जिन्दा नहीं होते हैं रिदीमा जी यह सब तो CID का प्लान होता है पुनेगार से उसका शर्म कबूल कराने का अंकी तो कभी मरा ही नहीं था तदा पड़ा दोका मेरे साथ मैं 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 दोका तो तुम नहीं दी है मैंने जो कुछ भी किया आपने बेटे के लिए किया है राज तुम्हारे पापा तुम्हें अपने गयर कानों ने बिजनस में शामिल करना चाहते थे लेकिन मैं मैंने तुम्हें हमेशा कुनाओं के इस साय से दूर रखना चाहा मा अरे कभी सपने में भी नहीं सोचा था तुम भी पापा की तरह इस तरह कुनाओं के दलदल में धसी हुई हो और इसलिए ने ने पापा को मानने के लिए मेरी मदद ली थी और प्रॉपरटी में पच्छेस पसंट शेर देने का वादा भी किया था इस प्लान में तुम द और इस प्लान में तरह कर देने के लिए और ने परहेस के लिए ना जाओ सैंविच और जूस लेकर राँ चाँ मगर साब ने तुम्हारे बस हैं बट साब की बस में हूँ चाँ जी मैं तुम जोब ऐसा आपको खाना के लाद होगी है जी मैं कभी सोच भी ने सकता था कि आप ऐसा करेंगी फुद गुना किया और मुझे फ़सा दिया तो और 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 क्या करती तुम्हें पता चल गया था कि आंके तांश को मानना चाहता है इसलिए मैंने आखरी वक्त पर सारी बाजी पलट दी और उस पलटी बाजी में मेरी भी बली चड़ा दी थी मुझे पता चला कि गगन को तो पूरी सच्चा ही पता ही नहीं है उसे तो यही नहीं पता कि अंश की मौत में मेरा हाथ है इसलिए मैंने सारा इल्जाम अंकित पर टाल दिया राज मैंने ये सब तुम्हारे लिए क्या बिटा गुनाओं पे ममता की चाधर ओर देने से तु आदालत करेगी या तो भासी होगी या पर जिन्दगी बद जेल